नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। इस वक्त की बड़ी जानकारी का रुख करेंगे। अठारह फरवरी से यूपी में बजट सत्र शुरू हो रहा है। बजट सत्र से पहले आज सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। सर्वदलीय बैठक दोपहर साढ़े बारह बजे के बाद विधानसभा परिसर में होगी। बता दें कि बजट सत्र अठारह फरवरी से शुरू होकर दस मार्च तक चलेगा। बाईस फरवरी को वित्त मंत्री सुरेश खन्ना वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस से बाईस का बजट पेश करेंगे। सत्र के दौरान कई अध्यादेशों को विधेयक के रूप में पास कराया जाएगा। इसके अलावा विभिन्न सरकारी विभागों के कामकाज पर सी ए जी रिपोर्ट भी सदन के पटल पर रखी जाएगी। बजट सत्र की शुरुआत अठारह फरवरी की सुबह राज्यपाल के अभिभाषण के साथ होगी। ये सरकार का अंतिम पूर्ण बजट होगा। बाईस फरवरी को सरकार बजट पेश करेगी। बजट सत्र हंगामेदार रहने के पूरे पूरे आसार हैं। विपक्षी दल कई मुद्दों को लेकर सरकार को घेरने की तैयारी में है। इन मुद्दों में लंबे समय से चल रहा किसान आंदोलन भी शामिल है। इसके अलावा हाथरस के मुद्दे पर भी विपक्ष सरकार को सदन में घेर सकता है। वहीं इसके साथ ही CM yogi Adityanath की अध्यक्षता में आज शाम छह बजे विधानमंडल की बैठक होगी। बजट सत्र से पहले यह बैठक बेहद महत्वपूर्ण मानी जा रही है। सर्वदलीय बैठक दोपहर साढ़े बारह बजे विधान परिसर में होगी। बता दें कि अठारह फरवरी से ये बजट सत्र शुरू होकर दस मार्च तक चलेगा। बाईस फरवरी को वित्त मंत्री सुरेश खन्ना दो हज़ार इक्कीस से बाईस का बजट पेश करेंगे। सत्र के दौरान कई अध्यादेशों को विधेयक के रूप में पास कराया जाएगा। इसके अलावा विभिन्न सरकारी विभागों के कामकाज पर सी ए जी रिपोर्ट भी सदन के पटल पर रखी जाएगी। बजट सत्र की शुरुआत अठारह फरवरी की सुबह राज्यपाल के अभिभाषण के साथ होगी। ये सरकार का अंतिम पूर्ण बजट होगा। बाईस फरवरी को सरकार बजट पेश करेगी। बजट सत्र हंगामेदार रहने के पूरे आसार हैं, क्योंकि विपक्षी दल लगातार कई मुद्दों को लेकर सरकार को घेर सकता है। इन मुद्दों में लंबे समय से चल रहा किसान आंदोलन भी शामिल है। इसके साथ साथ हाथरस के मुद्दे, तमाम और मुद्दे हैं, जैसे कि गन्ना किसानों का भुगतान हो या फिर महिलाओं की सुरक्षा हो या फिर किसानों का मुद्दा हो। राज्यपाल के अभिभाषण के बाद बजट सत्र की शुरुआत हो जाएगी और ये बजट सत्र जो है दस मार्च तक चलेगा। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना बजट पेश करेंगे दो हज़ार इक्कीस से बाईस का। वहीं अगर देखा जाए तो ये बजट बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि सरकार का ये अंतिम पूर्ण बजट है। और पिछले बजट की अगर बात की जाए तो पिछले बजट से युवाओं को काफी ज्यादा खुशी मिली थी। युवा जो है वो काफी इस बजट से प्रेरित हुए थे, क्योंकि युवाओं को लेकर ही ये बजट था। उसके बाद योगी सरकार से उम्मीदें और ज्यादा बढ़ी थी कि जब अगला बजट आएगा तो योगी सरकार आम जनता के लिए बहुत कुछ लेकर आएगी।